हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Electrical Gopal में। तो गाइज आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नई वैकेंसी निकली हुई है HAL में। देखिए HAL में आप सभी को पता है इसकी फुल फॉर्म होती है हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड। तो दोस्तों मैं आपको पूरा प्रोसेस यहाँ पे समझाने वाला हूँ कि किन किन छात्रों के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। देखिए पूरा मैं पहले आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ गाइज, ये जो वैकेंसी है ना ये सभी छात्रों के लिए, चाहे वो डिग्री वाले छात्र हो, चाहे जिन भी छात्रों ने बीटेक किया है उन सभी छात्रों के लिए, और गाइस जिन भी छात्रों ने यहाँ पे डिप्लोमा किया है, चाहे वो इलेक्ट्रिकल से, सिविल से, मैकेनिकल से, तो सभी छात्रों के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। और आईटीआई पास आउट छात्रों के लिए तो बम्पर वैकेंसी है। जिन भी छात्रों ने आईटीआई की है उन सभी छात्रों के लिए तो सुनहरा मौका है। दोस्तों HAL, HAL में वैकेंसी है, काफी अच्छी वैकेंसी है। तो वीडियो को अंत तक देखना है, बिना स्किप किए पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ। लास्ट डेट क्या होने वाली है, फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे आप, ठीक है। तो हर एक जो इंपॉर्टेंट लिंक्स होंगे उन सभी के लिंक्स मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। और दोस्तों इसका जो Full Notification है, देखिए मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कैसे आप डाउनलोड करेंगे। अगर आप डाउनलोड करना नहीं चाहते हैं तो गाइज मैं आपको नोटिफिकेशन जो है अपने टेलीग्राम चैनल Electrical Gopal पे अपलोड कर दूंगा। तो जो भी छात्र हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़े हुए हैं या जो नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाइए, जिसका कि लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो गाइज आप यहाँ पे Full Notification खुद भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ इसके Full Notification पर। देखिए Full Notification पे आप कैसे डाउनलोड करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइज हम इसके HAL की Official Website पे। देखिए HAL की हम Official Website पे हैं, तो आपको मैं बता देता हूँ कि कैसे आप इसका Full Notification यहाँ पे डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए आपको एक कैरियर का सेक्शन दिखेगा। जैसे ही आप यहाँ पे कैरियर सेक्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आप एक नए पेज पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। नए पेज पे आप यहाँ पे पहुंच जाएंगे कैरियर सेक्शन पे। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, देखिए थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए मैं आपको मार्क कर देता हूँ, यहाँ पे आप गाइस देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए देख सकते हैं आप। तो ये जो वैकेंसी है देखिए, engagement of apprenticeship in Hindustan Aeronautic Limited Nashik under the apprenticeship act 1961। दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे जो वैकेंसी है ये अप्रेंटिसशिप वैकेंसी है, ठीक है, अप्रेंटिसशिप वैकेंसी है। मैं आपको इसका Full Notification डाउनलोड करके दिखाता हूँ। गाइस मैंने नोटिफिकेशन ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, तो देखिए मैं आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन पर लेके चलता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम इसके हम Full Notification पे आ चुके हैं। Hindustan Aeronautic Limited aircraft division Nashik Ozhar township post के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। इसका एडवर्टीज नंबर आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। गाइस जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, ठीक है, यहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ है engagement of apprenticeship in Hindustan Aeronautic Limited Nashik under the apprenticeship act 1961। 1961 के तहत यहाँ पे जो अप्रेंटिसशिप वैकेंसी निकाली गई है। देखिए कुछ यहाँ पे आपको फॉर्म फिल करने से पहले इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जो आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं under the national अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम नेट्स, जो दोस्तों ये नेट्स पोर्टल है ये ग्रेजुएट और यहाँ पे डिप्लोमा पास आउट छात्रों के लिए है, और जो नेप्स पोर्टल है ये गाइस यहाँ पे आईटीआई पास आउट छात्रों के लिए है। जो भी आईटीआई पास आउट छात्र हैं उन सभी का रजिस्ट्रेशन जो है नेप्स पोर्टल पे होना अनिवार्य है, और जो भी डिप्लोमा और बीटेक वाले छात्र हैं उन सभी का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नेट्स पोर्टल पे होना अनिवार्य है, तभी गाइस आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सबसे पहले हम वैकेंसी की बात कर लेते हैं। देखिए जो यहाँ पे डिग्री वाले छात्र हैं, डिग्री वाले छात्रों के लिए हम बात कर लेते हैं कितनी वैकेंसी यहाँ पे उन सभी छात्रों की दी गई है। तो गाइज आप यहाँ पे देखिए जो वैकेंसी दी गई है ये देख सकते हैं आप, ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप स्टाइपेंड आपको मिलने वाला है यहाँ पे 9000 पर मंथ। देखिए 9000 जो डिग्री वाले छात्र हैं उन सभी को मिलने वाला है, ठीक है। तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले जो वैकेंसी है ये देखिए एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग वाले छात्रों के लिए यहाँ पे काफी अच्छी वैकेंसी है, पांच पोस्ट यहाँ पे दी गई है, पांच पोस्ट दी गई है गाइस देखिए। और कंप्यूटर साइंस की अगर बात करें तो टोटल बारह पोस्ट है। सिविल इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो गाइस यहाँ पे देखिए दस पोस्ट है। Electrical इंजीनियरिंग की बात करें तो सबसे ज्यादा यहाँ पे सोलह पोस्ट है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन की बात करें तो यहाँ पे अठारह पोस्ट दी गई हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में देखिए डिग्री वालों के लिए पचास पोस्ट है, सबसे ज्यादा पोस्ट मैकेनिकल वाले छात्रों के लिए दी गई है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद गाइस जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आर्ट्स की वैकेंसी है और यहाँ पे केमिकल इंजीनियरिंग की वैकेंसी है, ठीक है। तो सभी छात्रों के लिए यहाँ पे वैकेंसी दी गई है। और हम यहाँ पे बात करें गाइस देखिए डिग्री वाले छात्रों की तो टोटल यहाँ पे एक सौ छियासी पोस्ट निकल गई है, काफी अच्छी यहाँ पे वैकेंसी है। स्टाइपेंड भी मिल रहा है, अच्छा खासा स्टाइपेंड है गाइस देखिए, जिससे कि आप अपना खर्चा अच्छे से चला सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे अप्रेंटिसशिप कंप्लीट करते हैं तो दोस्तों आगे जब परमानेंट वैकेंसी आती है ना तो सबसे ज्यादा फायदा उन्हीं छात्रों को मिलता है जो अप्रेंटिसशिप किए होते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं डिप्लोमा पास आउट छात्रों की बात कर लेते हैं। देखिए जो छात्र यहाँ पे डिप्लोमा पास आउट है उनको यहाँ पे आठ हजार रुपए पर मंथ यहाँ पे स्टाइपेंड मिलने वाला है। एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में यहाँ पे देख सकते हैं तीन पोस्ट है, सिविल इंजीनियरिंग की यहाँ पे आठ पोस्ट है, कंप्यूटर इंजीनियर की यहाँ पे आप देख सकते हैं छह पोस्ट है और Electrical की अगर हम बात करें तो टोटल यहाँ पे उन्नीस पोस्ट दी गई है। देखिए मैकेनिकल की सबसे ज्यादा वैकेंसी यहाँ पे देखिए पचास पोस्ट दी गई है, लैब असिस्टेंट की तीन है, होटल मैनेजमेंट की तीन है, नर्सिंग असिस्टेंट की यहाँ पे तीन वैकेंसी दी गई है। टोटल पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो देखिए एक सौ ग्यारह पोस्ट यहाँ पे दी गई है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डिप्लोमा पास आउट छात्रों के लिए। गाइस डिप्लोमा पास आउट छात्रों के लिए काफी अच्छी वैकेंसी है, अगर आपने डिप्लोमा किया है तो इसमें फॉर्म जरूर अप्लाई करिएगा। अब हम बात कर लेते हैं गाइस देखिए आईटीआई पास आउट छात्रों के लिए। तो आईटीआई पास आउट छात्रों के लिए काफी अच्छी वैकेंसी दी गई है। देखिए डिप्लोमा और आईटीआई वाले छात्रों को जो स्टाइपेंड है ना वो बिल्कुल सेम है। देखिए आठ हजार डिप्लोमा वालों को है और आठ हजार आईटीआई पास आउट छात्रों के लिए है, ठीक है। तो बिल्कुल भी परेशान यहाँ पे आपको नहीं होना है। तो आप वैकेंसी देखेंगे तो गाइस आईटीआई में सबसे ज्यादा वैकेंसी यहाँ पे दी गई है। देखिए वैकेंसी देखिए फिटर ट्रेड की अगर हम बात करें देखिए फिटर ट्रेड में जो वैकेंसी दी गई है वो एक सौ छियासी दी गई है और आपने यहाँ पे आईटीआई की होनी चाहिए फिटर से।
टूल एंड डाया मेकर की बात करें तो 10 पोस्ट है। टर्नर ट्रेड की बात करें तो 20 पोस्ट यहाँ पे दी गई है। उसके बाद मशीनिस्ट ट्रेड की बात करें तो 17 पोस्ट है। कारपेंटर की अगर हम बात करें तो चार पोस्ट है। मशीनिस्ट ग्राइंडर की बात करें तो सात पोस्ट यहाँ पे दी गई हैं। और इलेक्ट्रिशियन ट्रेड की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए तीस पोस्ट दी गई है। ड्राफ्टमैन मैकेनिकल की पांच पोस्ट हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की आठ पोस्ट हैं और पेंटर की यहाँ पे देख सकते हैं सात पोस्ट हैं और सीट मेटल वर्कर की चार पोस्ट है। मैकेनिक मोटर व्हीकल की आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल छह पोस्ट हैं। और गाइस जैसे ही आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, ठीक है, जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको और वैकेंसी देखने मिलने वाली है। देखिए सीट मेटल वर्कर की टोटल यहाँ पे देखिए चार पोस्ट दी गई है। मैकेनिक मोटर व्हीकल की एमएमबी जैसे ट्रेड बोलते हैं, इनकी यहाँ पे छह पोस्ट दी गई है। और कोपा ट्रेड की अगर हम बात करें तो टोटल यहाँ पे सिक्सटी थ्री पोस्ट दी गई है। काफी अच्छी वैकेंसी है कोपा ट्रेड वालों के लिए, बस आईटीआई की होनी चाहिए आपसे कोपा ट्रेड से, ठीक है। वेल्डर ट्रेड की यहाँ पे टोटल बारह पोस्ट हैं, स्टेनोग्राफर की पांच पोस्ट हैं और आरएसी ट्रेड की बात करें तो टोटल यहाँ पे छह पोस्ट हैं। आईटीआई पास आउट छात्रों के लिए टोटल पोस्ट की बात करें तो 350 यहाँ पे पोस्ट निकाली गई है। काफी अच्छी वैकेंसी है गाइस, तो इस वैकेंसी में फॉर्म आपको जरूर भरना है, एक भी छात्र यहाँ पे चूकना नहीं चाहिए इस वैकेंसी से। दोस्तों जब आपकी यहाँ पे कंप्लीट यहाँ पे जो परमानेंट वैकेंसी आती है तो उसमें आपको यहाँ पे काफी बेनिफिट मिलने वाला है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आप इसका फॉर्म कैसे यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं, कैसे आप इसका फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए जो इंजीनियरिंग यहाँ पे ग्रेजुएट और डिप्लोमा वाले छात्र हैं उन सभी का यहाँ पे M H R D NETS portal पे रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। और I T I pass out छात्र जितने भी हैं उन सभी का यहाँ पे apprenticeship India dot G O V dot in पे रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। दोस्तों अगर किसी ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो अभी भी रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, मैं आपको इसका लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। तो जो भी छात्र देखिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और इसका Full Notification आप अपने अकॉर्डिंग खुद भी पढ़ सकते हैं। अब हम दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो आपके फॉर्म शुरू हुए हैं दोस्तों वो यहाँ पे देखिए दो अगस्त से आपके फॉर्म यहाँ पे स्टार्ट हो चुके हैं। दो अगस्त से आपके फॉर्म शुरू हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट जो है वो तेईस अगस्त रखी गई है। जो दोस्तों आपका टेंटेटिव डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट रखी गई है वो चार सितंबर यहाँ पे रखी गई है। चार सितंबर से देखिए चार सितंबर से सोलह सितंबर तक आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुला लिया जाएगा। और दोस्तों जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगे। इन इंस्ट्रक्शन को गाइस आप अपने अकॉर्डिंग खुद भी पढ़ सकते हैं। मैं आपको Full Notification इसका अपने टेलीग्राम चैनल Electrical Gopal पे प्रोवाइड करा दूंगा। तो जो भी छात्र अभी हमसे नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, काफी आपको हेल्पफुल यहाँ पे मिलने वाला है। तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और Electrical Gopal यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारी मैं आपको इसी तरीके की और प्रोवाइड कराता रहूंगा। अगर दोस्तों आपकी कोई क्वेरी है तो दोस्तों आप मुझसे डायरेक्ट यहाँ पे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। मैं हर एक कमेंट का जरूर जवाब देता हूँ। तो I hope guys ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और दोस्तों इस वैकेंसी में फॉर्म आपको जरूर फिल करना है। तो मिलते हैं गाइज नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।